राधे कृष्णा भक्तजनों, SONI TALENT HUB पर मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के सामने एक और वीडियो लेकर उपस्थित हुई हूँ और वो भी दीपक के ऊपर है। तो आज मैं आप सभी के साथ क्या जानकारी साझा करूँगी आप आ, सोच नहीं सकते हैं, लेकिन शायद एक हमारे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कमेंट करके पूछा कि दी आरती के वक्त अगर दीपक में या फिर आरती की जो लौ होती है उसमें अगर फूल बन जाए तो इसका क्या मतलब होता है। जी हाँ, आज मैं आपको इसी के ऊपर एक जानकारी दूंगी जो कि बहुत ही बहुत ही सुंदर प्रश्न उन्होंने हमसे पूछा और हमने वहाँ पे उत्तर तो उन्हें दिया, लेकिन मैंने सोचा कि आ, हो सकता है एक वीडियो इसके ऊपर मैं बनाकर आप सभी के साथ ये सारी ये जो जानकारी है आप सभी के साथ मैं साझा करूँ। तो इसलिए मैं ये वीडियो विशेषकर आरती के दीपक में जो फूल बनते हैं या फिर जो आरती करते समय जो लौ में फूल बनते हैं तो उसका क्या मतलब होता है, उसके पीछे क्या रहस्य होता है, तो उसी से संबंधित मैं आज आप सभी दर्शकों के साथ मैं अपनी जानकारी साझा करूंगी। तो जैसा कि हम जानते हैं कि नित्य पूजा में हम दीपक लगाते हैं, तेल हो या घी हो, अपने इष्ट देव, अपने आराध्य, अपने प्रभु को नियमित तौर से दीपक लगाकर पूर्ण पूजा जो है वो हम करते हैं। सुबह शाम दोनों समय दीपक जो है वो लगाकर उनकी पूजा आराधना करते हैं। तो सबसे पहली बात है कि दीपक के लौ के ऊपर मैंने और भी वीडियो जो भी है दीपक के लौ में जो फूल बनते हैं वो मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी वीडियो डाल रखी है। अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न उठते हैं तो आप वहाँ पर मेरे चैनल पर जाकर वीडियोस जो है वो आप चेक कर लीजिएगा, हो सकता है वहाँ आपके सारे प्रश्नों के उत्तर मिल जाए। यदि आपके प्रश्न के उत्तर ना मिले तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उस पर भी एक वीडियो बना सकूँ या फिर आप सभी के जो जो भी मन में शंका है उसे दूर कर सकूँ। तो सबसे पहली बात है कि दीपक में फूल बनना बहुत ही जो है शुभ माना जाता है। हमारे इष्ट देव, हमारे प्रभु की कृपा हम पे बरस रही है, वे हमारे पूजा से जो है वो बहुत प्रसन्न है। हमारी भक्ति साधना उन्हें जो है मान्य हो रही है, वो हमारी भक्ति साधना को स्वीकार कर रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे संकेत वे हमें देते हैं, लेकिन उसी में से एक संकेत जो है दीपक में फूल बनने के से संबंधित है। और बहुत सारे ऐसे संकेत के द्वारा ईश्वर हमें बताते हैं कि वो हमारी पूजा भक्ति आराधना से प्रसन्न है। उसी में से एक है दीपक में फूल बनना। तो दीपक में फूल बनना बहुत ही शुभ माना जाता है और बहुत खास व्यक्तियों के दीपक में ही फूल बनते हैं, सबके दीपक में फूल बनना जो है वो संभव नहीं है। तो सबसे पहली बात कि हम पूजा करते हैं, विधिवत पूजा करते हैं अपने प्रभु की और सुबह और शाम पूजा करते हैं। पूजा के बाद जो हम आरती लगाते हैं ईश्वर की, देखिए सबसे पहली बात है कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस जो भक्ति भावना से भरी हुई बातें हैं या फिर जो इसके पीछे छिपा हुआ रहस्य है, अगर आप इस चीज़ को मानते हैं तो ये सब कुछ संभव है। यदि नहीं मानते हैं तो आप कुछ भी संभव नहीं है। बहुत सारे लोगों का होता है कहना कि ये अपने आप ही बनता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर ये अपने आप ही बनता है तो सब, क्या सभी व्यक्ति के दीपक में फूल बनते हैं, आप मुझे बता दीजिए। तो सबसे पहली बात है कि अगर आप मानिए तो सब कुछ है, नहीं मानिए तो कुछ भी नहीं है। मानने मानने पर तो बहुत कुछ है, हवा भी हमें नहीं दिखती है लेकिन हम श्वास तो लेते हैं, उसका एहसास तो होता है। उसी तरह हर चीज़ का प्रमाण देना ज़रूरी नहीं है। तो बहुत कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें हमें आस्था और भक्ति और विश्वास के साथ उस चीज़ों को अपनाना चाहिए। अगर बहुत लोग कहेंगे कि धरती की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या उसको भी साइंटिस्ट ने बनाया? नहीं, उसको भी साइंटिस्ट ने नहीं बनाया है। ये सब कहीं ना कहीं हमारे धर्म जो है, हमारे देवी देवता जो है वो है, तभी ये सारी चीज़ें हो रही है। अगर भूत है तो जो भूत प्रेत होते हैं वो अगर बुरी शक्ति है तो अच्छी शक्ति भी है, ईश्वर भी है। आपको इसी तरह समझना पड़ेगा। तो ये सारी बातें तो हो गई। यदि अब आते हैं हमारे मेन जो टॉपिक है हमारे वीडियो का, कि यदि आपके आरती के वक्त अगर आप आरती कर रहे हैं अपने प्रभु के, तो उस वक्त अगर आपके लौ में या फिर जो आरती की दीपक होती है उसमें फूल बन जाए आरती करते करते, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यही होता है कि आपके प्रभु जो है उन्होंने जो पूजा आपने की है शुरू से लेकर अंत तक जो उनकी पूजा की है वो उनके द्वारा मान्य है। उन्होंने आपकी पूजा को स्वीकार किया, वे आपकी पूजा और भक्ति से प्रसन्न हुए, उन्होंने आपको अंतिम में ये संकेत दिया। बहुत बार क्या होता है, कभी-कभी ईश्वर हमारे बीच में ही प्रसन्न हो जाते हैं पूजा के मध्य में ही, कभी-कभी हमारे ईश्वर जो है वो पूजा के अंत में वो अपना संकेत देना शुरू करते हैं। हो सकता है तो बहुत सारे ईश्वर, बहुत सारे भक्त जो है अपनी भक्ति से हमारे ईश्वर जो हमारे प्रभु हैं, अपने प्रभु को किस तरह वो प्रसन्न करते हैं वो उनके ऊपर पूरी तरह से निर्भर करता है। तो आरती में जो, आरती की जो दीपक में या आरती की लौ में जो फूल बनते हैं उसका मतलब भी वही होता है कि हमारे इष्ट देव, हमारे प्रभु, हमारे आराध्य, जिनकी भी हम पूजा आराधना कर रहे हैं, उनके द्वारा यह पूजा स्वीकार की गई है, उनके द्वारा हमारी पूजा मान्य है, वे हमारी पूजा भक्ति से जो है वो प्रसन्न है, उनको ये पूजा हमारे द्वारा जो की गई है आज की पूजा तो वो हमारे जो पूजा की गई है वो मान्य है ईश्वर के द्वारा। हमारे जो प्रभु हैं, हम जिसे मानते हैं, जो भी प्रभु ईश्वर देवी देवता की हमारे ऊपर जिनका हमारे हमारे जो है, जो भी देवी देवता के ऊपर विश्वास है, वो हमारी पूजा को स्वीकार कर चुके हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नए तथ्य के साथ। तब तक के लिए आप सभी का मेरा वीडियो और चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे, जय माता दी। ईश्वर की अनुकंपा आप पे बनी रहे। धन्यवाद।